जय हिंद everyone, I welcome you all to Awakening Classes. Stock assistant veterinary pharmacist का एग्जाम पास आ रहा है, उसी सिलेबस में एक टॉपिक मेंशन है स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स के करंट अफेयर ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप देख लेना। आज हम स्पोर्ट्स का स्टैटिक पोर्शन जो कंप्लीटली है उसको कवर करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करें विद नेशनल अवार्ड्स। सबसे पहले हम नेशनल अवार्ड देखेंगे। देखो नेशनल अवार्ड्स जो होते हैं स्पोर्ट्स की कैटेगरी में जो दिए जाते हैं वो अनाउंस कौन करता है? वो अनाउंस करता है मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स। ये याद रखना, कौन अनाउंस करता है? Ministry of youth affairs and sport जो मिनिस्ट्री है वो अनाउंस करती है। ठीक है, इतना तो हमें क्लियर हो गया। अब इन्होंने अनाउंस कर दिए हैं नेशनल अवार्ड्स, और प्रेजेंट कौन करता है? फॉर एग्जांपल इन्होंने अनाउंस तो कर दिए, बट नेशनल अवार्ड देगा कौन? तो president of India national award player को देते हैं। तो ये भी आपको क्लियर हो गया। इस साल के नेशनल अवार्ड कब दिए जाएंगे? इस साल के नेशनल अवार्ड जो है नाइन जैन को दिए जाएंगे, नाइन जैन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को दिए जाएंगे। किस किस को दिए जाएंगे वो भी हम कवर करेंगे। सबसे पहला जो नेशनल अवार्ड है that is Major Dhyanchand Khel Ratna award. इसको पहले बोलते थे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ये स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा अवार्ड इंडिया में दिया जाता है। अब इसका नाम है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। कब लॉन्च हुआ था? नाइनटीन नाइंटी वन नाइंटी टू में। स्पोर्ट पर्सन को ऑनर करने के लिए, ताकि उनकी जो जनरल स्टेटस है उसको इन्हांस कर पाए, इसलिए ये नेशनल अवार्ड्स दिए जाते हैं। ये तो सब आपको सबको पता ही है। ठीक है, अब इस साल का मेजर ध्यानचंद अवार्ड किसको दिया गया है ये आपने याद रखना है, ये नाम बिल्कुल भी नहीं भूलने। एक है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी, चंद्रशेखर, एक पेन नोटबुक साथ लेके बैठो और ये साथ साथ लिखते चलो। चिराग चंद्रशेखर शेट्टी, इनको दिया गया है। ये कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं? बैडमिंटन से, आपने याद है किससे बिलोंग करते हैं? बैडमिंटन स्पोर्ट्स से। सेकंड दिया गया है रनकी रेड्डी, रनकी रेड्डी सात्विक सह राजा, इनका पूरा नाम है रनकी रेड्डी सात्विक सह राजा। इनको भी किस में दिया गया है? इनको भी बैडमिंटन, ये भी बैडमिंटन के प्लेयर हैं। तो इस बार का दो प्लेयर्स को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया है, ये आपने याद रखना है, चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रनकी रेड्डी सात्विक सह राजा। ठीक है, I hope ये आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट is Arjuna award. देखो Arjuna award second national award है। कौन सा है? अर्जुना अवार्ड। ये किसको दिया जाता है? प्लेयर को। प्लेयर को दिया जाता है जो प्लेयर चार साल जो है कॉन्टिन्यूसली एक कंसिस्टेंटली अच्छा खेल रहा हो इंटरनेशनल लेवल पे और वो लीडरशिप क्वालिटीज भी शो कर रहा हो, तो ऐसे प्लेयर को अर्जुना अवार्ड दिया गया जाता है। ठीक है, तो नाइनटीन सिक्सटी वन में ये अवार्ड स्टार्ट हुए थे for outstanding performance in sports and games. मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। इंटरनेशनल लेवल में जो चार साल तक कंसिस्टेंटली एक बहुत अच्छा खेल रहा हो उसको अर्जुना अवार्ड दिया जाता है। तो बहुत से अर्जुना अवार्ड दिए गए हैं इस बार, अनाउंस किए गए हैं। देखो मैं एक लिस्ट, एक लिस्ट जो है एक नेशनल अवार्ड का एक ऑफिशियल पेपर जो है वो मैं चैनल में शेयर कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, आप उनको देख लेना, क्योंकि बहुत से नाम है तो यहाँ मैं सारे इंक्लूड नहीं कर पाया, तो आपको मैं वहां पर शेयर कर दूंगा, आप वो एक बार लिस्ट जो है वो देख लेना एग्जाम में जाने से पहले, तो मैं आज ही शेयर कर लूंगा। तो नेशनल अवार्ड जो है अर्जुन अवार्ड 1961 में स्टार्ट हुए थे, चार साल जो कंसिस्टेंटली अच्छा खेलता है उसको दिए जाते हैं। एक दो नाम मैं आपको बता दूं, जैसे मोहम्मद शमी, क्रिकेट में मोहम्मद शमी को इस बार जो है अर्जुन अवार्ड दिया जाएगा, ठीक है। और शीतल देवी आपको पता है पैरा आर्चरी में जम्मू कश्मीर की, जिन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है पैरा आर्चरी में, उनको भी ये अवार्ड दिया जाएगा, अर्जुन अवार्ड इस बार का दिया जाएगा, तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। I hope Arjun award आपको क्लियर हो गया होगा। Next is Dronacharya award. Dronacharya award किसको दिया जाता है? कोच को दिया जाता है, ठीक है। डिफरेंट स्पोर्ट्स के जो कोच हैं उनको दिया जाता है। 1985 में स्टार्ट हुआ था ये अवार्ड, और जो आउटस्टैंडिंग कोचेस हैं स्पोर्ट्स और गेम्स में उनको ये द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। ये दो कैटेगरी में दिया जाता है, एक होता है रेगुलर, जो हर साल मतलब अच्छा, इस साल जिन्होंने अच्छा किया उनको दिया जाता है। एक लाइफ टाइम अचीवमेंट, जिन्होंने पूरी ज़िंदगी लगा दी किसी एज अ कोच और बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहा है एज अ कोच, उनको लाइफ टाइम कैटेगरी में दिया जाता है। ये याद रखना, द्रोणाचार्य अवार्ड रेगुलर कैटेगरी में भी दिया जाता है और लाइफ टाइम में भी दिया जाता है। किस किस को मिला है उसके लिए मैं डॉक्यूमेंट शेयर कर दूंगा, आप एक बार देख लेना। ऐसे मैंने करंट अफेयर्स वाले स्पोर्ट्स में ये सब कवर करा हुआ है, तो वहां पर आप देख सकते हो। नेक्स्ट द्रोणाचार्य अवार्ड के बाद देखो एक और अवार्ड, एक तो हमने पढ़ा मेजर ध्यानचंद अवार्ड, ठीक है, खेल रत्न अवार्ड। दूसरा है Dhyanchand award for life time achievement in sports and game. Sports and games में जो लाइफ टाइम अच्छा काम करते हैं उनको ये ध्यानचंद अवार्ड दिया जाता है। इसको 2002 में स्टार्ट किया गया था और ये किनको ऑनर करने के लिए, वो स्पोर्ट पर्सन जिन्होंने life time even after retirement के बाद भी जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, उनको दिया जाता है Dhyanchand award for life time achievement. तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। इस बार का किसको दिया गया है, तो तीन पर्सन को यहाँ पर दिया गया है, प्लेयर्स को दिया गया। एक है मंजूषा, एक है मंजूषा, मंजूषा कंवर, ऐसे मैं शेयर कर दूंगा, यहाँ भी देख लो, मंजूषा कंवर को दिया गया, मंजूषा कंवर को बैडमिंटन में, किसमें, बैडमिंटन में, ये आपने याद रखना है। Second is Vineet Kumar Sharma, Vineet Kumar Sharma इनको दिया गया है, विनीत कुमार शर्मा इनको दिया गया है किसमें, हॉकी में, इनको दिया गया है हॉकी में, ये दूसरा नाम आपने याद रखना है। और थर्ड नेम आपने याद रखना है कविता सेल्वराजा, कविता सेल्वराज इनको दिया गया है कबड्डी में, इनको किसमें दिया गया है, कबड्डी में। तो ये तीन नाम आपने याद रखने, इनको Dhyanchand award for life time achievement. देखो पहले था मेजर ध्यानचंद अवार्ड जो दो को दिया गया, किसको दिया गया, चिराग चंद्र शेट्टी को और रनकी रेड्डी, सात्विक साईराजा, ये दोनों बैडमिंटन के प्लेयर हैं। और major Dhyanchand award for life time achievement किनको दिया गया है, एक तो मंजूषा कंवर को, विनीत कुमार शर्मा को और कविता सेल्वराज को दिया गया है। ये तीन नाम भी आपने याद रखने, ठीक है। ये सारे नेशनल अवार्ड की कैटेगरी में आते हैं। और नेशनल अवार्ड में एक और अवार्ड भी जब नेशनल अवार्ड दिए जाते हैं तो दी जाती है, वो बेसिकली ट्रॉफी है, that is Maulana Abul Kalam Azad trophy. ये इंपॉर्टेंट है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, ये 1956 में स्टार्ट हुई थी। जो बेस्ट परफॉर्मेंस करता है स्पोर्ट्स में इंटर यूनिवर्सिटी लेवल में, नेशनल इंटरनेशनल कंपटीशन में, जो यूनिवर्सिटीज़ की टीम होती है मेनली, इनको दिया जाता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी। तो इस साल की किसको अनाउंस किया गया है as a winner, Guru Nanak Dev university.
G N U university जो है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर वाली, तो वो एज अ विनर यहाँ पर आपने याद रखना है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी के लिए, ठीक है। I hope आपको नेशनल अवार्ड्स यहाँ से कवर हो गए। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट स्पोर्ट है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्पोर्ट, that is Olympics. उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं। ओलंपिक्स सबसे पहले 776 बीसी में स्टार्ट हुए थे। मॉडर्न ओलंपिक्स तो आपको पता है let start हुए, बट एंशिएंट ओलंपिक जो है 776 बीसी में स्टार्ट हुए थे, ठीक है। ओलंपिक्स में पांच रिंग्स होती हैं। आपने सबसे पहले आज क्या करना है, after reading through this lecture आपने क्या करना है, आपने गूगल में सर्च करना है ओलंपिक का, ओलंपिक का आपने क्या देखना है, ओलंपिक का फ्लैग देखना है, ठीक है। ओलंपिक का फ्लैग आप देखोगे जब उसमें पांच रिंग्स होंगी, वो पांच रिंग्स पांच कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक है। ओलंपिक के फ्लैग में पांच रिंग्स हैं, वो पांच कॉन्टिनेंट को क्या करती हैं, रिप्रेजेंट करती हैं। जो ब्लैक कलर होता है ना, जो ब्लैक कलर की रिंग है, ये सब याद कर लो, ये एग्जाम में पूछता है। ब्लैक कलर की रिंग अफ्रीका कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। रेड कलर की रिंग जो है अमेरिकन कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती है। किसको रिप्रेजेंट करती है? अमेरिकन कॉन्टिनेंट को। येलो कलर की जो रिंग है वो एशिया को रिप्रेजेंट करती है। किसको रिप्रेजेंट करती है? एशिया को। ग्रीन कलर की जो रिंग है वो ऑस्ट्रेलिया को रिप्रेजेंट करती है। किसको रिप्रेजेंट करती है? ऑस्ट्रेलिया को। और ब्लू कलर की जो रिंग है वो यूरोप को जो है वो रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। तो ये पांच रिंग्स हैं, पूछ सकता है पांच रिंग्स हैं ओलंपिक्स के जो सिंबल हैं उसमें, और पांचों जो है वो पांच कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती हैं। फ्लैग में सिंबल्स हैं पांच रिंग्स के। और मोटो ओलंपिक का क्या है? सीटियस, एल्टियस, फोर्टियस। इसका मतलब होता है फास्टर, हायर एंड स्ट्रॉन्गर। ये कई बार पूछा गया है एग्जाम में कि what is the motto of Olympic games, तो सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस, जिसका मतलब है फास्टर, हायर एंड स्ट्रॉन्गर, ठीक है। मॉडर्न ओलंपिक्स गेम देखो, पहले ओलंपिक्स गेम एंशिएंट तो 776 बीसी से चल रही थी, फिर ये बंद हो गई थी बीच में। 1896 में इनको वापस स्टार्ट किया गया, कहाँ पर? एथेंस में। कहाँ पर स्टार्ट किया गया? वापस एथेंस में। किसने स्टार्ट कराया? इसका जो क्रेडिट है वो दिया जाता है पायर डी कबर्टिन को। ये नाम याद रखना, पायर डी कबर्टिन। ये कहाँ के थे? फ्रांस के थे। इनको ही श्रेय दिया जाता है कि इन्होंने ही ओलंपिक्स को वापस रिवाइव करा था। कब पहली बार ओलंपिक्स, मॉडर्न ओलंपिक्स कब शुरू हुए? 1896। Date is very important. Athens में मॉडर्न ओलंपिक्स स्टार्ट हुए थे 1896 में। और किसको दिया जाता है credit for revival of this Olympics game? Pierre de Coubertin. ये आपने याद रखना है। ओलंपिक कमेटी है, जितने भी ओलंपिक्स की गेम्स होती हैं वो कौन देखता है? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है। इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है तो वो ल्यूजेन स्विट्जरलैंड में है, ये भी याद रखना। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है उसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? ल्यूजेन स्विट्जरलैंड में, ठीक है। मॉडर्न ओलंपिक्स कब स्टार्ट हुए? 1896 में। ये चीजें आपने याद रखनी है, dates these are very important. Next is women ने पहली बार ओलंपिक्स में कब पार्टिसिपेट किया? 1900 में। तो 1900 में वुमेन ने पहली बार जो है ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करा था, ठीक है। अब हम इंडिया का देखते हैं, इंडिया का ओलंपिक्स में किस तरह का स्टैंड रहा है। पहली बार इंडिया ने ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करा 1900 में।
पहले इंडियन प्लेयर जिन्होंने पार्टिसिपेट करा था वो था नॉर्मन प्रीचर्ड। 1900 के ओलंपिक गेम में ही इन्होंने पार्टिसिपेट करा था। नॉर्मन प्रीचर्ड ने, ये एक स्प्रिंटर हैं, ठीक है, स्प्रिंट लगाते थे, तो इन्होंने पार्टिसिपेट करा था पहली बार ओलंपिक्स में 1900 में। तो इंडिया इसलिए बोला जाता है कि इंडिया ओलंपिक्स में 1900 में पार्टिसिपेट करा था, ठीक है। तो 1900 की ये डेट आपने याद रखनी है। फर्स्ट इंडियन वुमेन जो पार्टिसिपेंट रही नीलिमा घोष, उनका नाम भी आपने याद रखना है। तो पहली वुमेन जो है वो नीलिमा घोष थी। फर्स्ट मेडल जो है वॉन जीता गया था रेसलिंग कैटेगरी में केडी जादव, ये एग्जाम में पूछा जाता है। 1952 में केडी जादव को मिला गया था पहला मेडल जो है उन्होंने जीता था ओलंपिक्स में रेसलिंग में, ठीक है। अब इंडिया ने गोल्ड कितनी बार जीता है हॉकी में? इंडियन जो हॉकी टीम है वो बहुत फेमस थी, ओलंपिक्स में बहुत गोल्ड जीते हैं। तो 1928 में पहला जीता गया, 1932 में। तो इंडियन हॉकी टीम में पहला गोल्ड कब जीता था ओलंपिक्स में? 1928 में। ये, ये डेट आपने याद रखनी है। और इसमें मेजर ध्यानचंद जी का इंपॉर्टेंट रोल था, इसलिए उनके नाम पे हमने अवार्ड भी रखा है। 1928, 32, 36 इन तीनों ओलंपिक्स में उनका एक इंपॉर्टेंट रोल रहा है इंडिया को गोल्ड दिलवाने में। Then 1948 में भी जीता, 52 में भी जीता, 56 में भी, 64 लास्ट कब जीता? अभी लेटेस्ट 1980 में हमने जो है गोल्ड जीता है हॉकी में, ठीक है। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट ओलंपिक्स गेम, अभी लेटेस्ट जो ओलंपिक्स गेम हुई है वो कब हुई है? 2020 में। 2020 में थी बट 2021 में हुई। कहां पर हुई 2020 की ओलंपिक्स गेम? टोक्यो जापान में। याद रखना है, लेटेस्ट ओलंपिक्स गेम है तो याद रखना है कहां पर हुई थी 2020 की ओलंपिक्स गेम? टोक्यो जापान में। ये थर्टी सेकंड नंबर की ओलंपिक गेम थी। इसमें इंडिया का रैंक कितना था ये एग्जाम में पूछा जाता है। इंडिया फोर्टी एट्थ रैंक में आया था, ठीक है। इंडिया फोर्टी एट्थ रैंक में आया था ओलंपिक्स गेम्स ऑफ 2020 में, जो कहां पर हुई थी? टोक्यो जापान में। इंडिया ने टोटल सात मेडल जीते 2020 के ओलंपिक गेम्स में। एक गोल्ड था, दो सिल्वर थे और चार ब्रॉन्ज थे। एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज थे। ये गोल्ड किसको मिला था? आप सबको पता है ये गोल्ड किसको मिला था? नीरज चोपड़ा को। किसको मिला था? नीरज, सर नीरज चोपड़ा को मिला था, जिन्होंने जैवलिन थ्रो में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। तो ये कौन से स्पोर्ट के साथ एसोसिएटेड है? जैवलिन थ्रो के साथ एसोसिएटेड है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। ये सेकंड इंडिविजुअल गोल्ड मेडलिस्ट हैं ओलंपिक्स में। इंडिविजुअल गोल्ड मेडलिस्ट जब एक सिंगल पर्सन को, ऐसे तो हॉकी टीम ने बहुत बार गोल्ड जीता, but as an individual gold जीतने वाले ये दूसरे इंडियंस हैं। पहले कौन है? पहले अभिनव बिंद्रा, ये आप सबको पता है। पहले कौन थे? अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा को कब गोल्ड मिला था? 2008 के ओलंपिक्स गेम्स में। वो कहां पर हुए थे? चाइना के बीजिंग में। 2008 के ओलंपिक्स गेम चाइना के बीजिंग में हुए थे। तब अभिनव बिंद्रा को गोल्ड मिला था और वो पहले इंडियन बने थे जिन्होंने इंडिविजुअलिस्टिक कैटेगरी में गोल्ड जीता था। ये क्या है? ये राइफल मैन है और 10 मीटर एयर राइफल में इनको गोल्ड मिला था, ठीक है। तो ये कुछ ओलंपिक्स की इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमने याद रखनी है। अब जो 2024 के ओलंपिक्स गेम है वो कहाँ होनी है? पेरिस में, ये भी याद रखना है, ठीक है। तो क्या क्या देखा हमने ओलंपिक्स में? हमने सबसे पहले देखा कि ओलंपिक्स क्या है बेसिकली, ओलंपिक्स का मोटो क्या है, ओलंपिक्स कब स्टार्ट हुई, मॉडर्न ओलंपिक कब स्टार्ट हुई, किसका किसको श्रेय जाता है, इंडिया की पार्टिसिपेशन कब स्टार्ट हुई, वुमेन की पार्टिसिपेशन कौन थी, इंडिया ने कितनी बार हॉकी में गोल्ड मेडल जीता है, कब कब जीता है, ये सारा देखा। और जो लेटेस्ट ओलंपिक गेम हुई है 2020 की, उसको भी हमने कवर करा था, ठीक है। नेक्स्ट, अब पैरा ओलंपिक गेम, जैसे ओलंपिक्स होते हैं जो नॉर्मल प्लेयर होते हैं और पैरा ओलंपिक्स जो है वो पैरा प्लेयर्स के लिए होते हैं, ठीक है। पैरा प्लेयर्स के जो पैरा ओलंपिक्स हैं वो 1960 में रोम में स्टार्ट हुए थे। 2020 के पैरा ओलंपिक्स गेम्स कहाँ पर हुई? टोक्यो जापान में। इंडिया ने टोटल 19 मेडल मेडल्स जीते, जिसमें से 5 गोल्ड थे, 8 सिल्वर थे और 6 ब्रॉन्ज मेडल थे। ये आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट is Commonwealth games. देखो ओलंपिक्स के बाद दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा जो फेस्टिवल होता है, स्पोर्ट फेस्टिवल वर्ल्ड का, वो क्या है? कॉमनवेल्थ गेम्स। जितने भी कॉमनवेल्थ नेशंस हैं वो सारे मिलके कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं। ये 4 सालों में एक बार होता है, ठीक है, ओलंपिक्स के बीच में। फॉर एग्जांपल ओलंपिक्स 2020 में हुआ, ध्यान से सुनो, उसके बाद कब होना है? 2024 में। इसके बीच में होते हैं कॉमनवेल्थ गेम, मतलब कॉमनवेल्थ गेम 2022 में हुई है, होंगी, हुई है सॉरी, और देन उसके बाद 2026 में होंगी। तो इनके बीच में चलता है, ओलंपिक्स के बीच में चलता है। 2020 के बाद 2024 में ओलंपिक्स हो रहा है, तो कॉमनवेल्थ गेम 2022 के बाद 2026 में होंगे, ये आपने याद रखना है, ठीक है। पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स 1930 में हुई थी, कहाँ पर? हैमिल्टन कनाडा में, ये आपने याद रखना है। पहली बार कहाँ हुई थी? हैमिल्टन कनाडा में। इंडिया ने पहली बार पार्टिसिपेट करा था कॉमनवेल्थ गेम्स में 1934 लंदन में, ठीक है। अभी जो लेटेस्ट कॉमनवेल्थ गेम्स हुई हैं उनके रिलेटेड एग्जाम में पूछ सकता है, तो 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुई हैं वो कहाँ पर हुई? बर्मिंघम, ये कहाँ पर है? इंग्लैंड में। पहले तो आपने लोकेशन याद रखनी है। इंडिया का रैंक कितना आया था कॉमनवेल्थ गेम्स में? इंडिया का रैंक था फोर्थ, इंडिया का रैंक फोर्थ था। इंडिया का rank is very important. India ने टोटल 61 मेडल्स लिए, जिसमें से 22 गोल्ड थे, 16 सिल्वर, 23 ब्रॉन्ज। ये कोई नहीं पूछेगा, गोल्ड का नंबर याद रखना और टोटल मेडल्स याद रखना, सिर्फ इतना याद रखना आपने। और कॉमनवेल्थ गेम्स 2024 की कहाँ होने जा रही है? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, तो इतना याद रखना है। इससे पहले वाली में इंडिया का क्या रैंक था, कितने मेडल जीते, उसमें फर्स्ट कौन आया, ये देख सकते हो, और जो नेक्स्ट है वो कहाँ होनी है, इतना ही पूछेगा गेम्स के रिलेटेड, ठीक है, इतना ही आपने डीप पढ़ना है। अगर उसके बाद बात करें एशिया में जो इंपॉर्टेंट गेम्स होती हैं, एशियन गेम्स, इनको स्टार्ट करने में इंडिया में का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का मेनली। इसलिए पहली बार जो एशियन गेम्स है वो इंडिया में ही हुई थी, न्यू दिल्ली में 1951 में ये स्टार्ट हुई थी। तो पहली बार कहाँ हुई थी? इंडिया में, न्यू दिल्ली में, ये आपने याद रखना है, ठीक है। 2018 की एशियन गेम्स को 18 एशियन गेम्स कहते हैं, ये भी 4-4 साल के बाद होती हैं। इसका मतलब 2018 के बाद कब हुई हैं? 2022 में। तो 2022 की जो एशियन गेम्स हैं, अभी 2023 में इसके अवार्ड दिए गए हैं, तो ये जो 2022 की एशियन गेम्स है ये नाइनटीन्थ नंबर की एशियन गेम्स थी। पहले तो ये आपने याद रखना है, ठीक है, नाइनटीन्थ नंबर की। इसमें फर्स्ट आई है चाइना, रैंक रैंक में सबसे पहले नंबर पे कौन आया? चाइना। ये एशियन गेम्स हुई कहाँ थी? नाइनटीन्थ वाली लेटेस्ट 2022 की एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये हुई है Hangzhou, Hangzhou is a place in China. कहाँ पर हुई है? हैंगजू चाइना में। और रैंक वन भी किसका आया है? चाइना का ही आया है, ये याद रखना आपने, ठीक है। इंडिया का कौन सा रैंक आया? इंडिया का फोर्थ रैंक आया, ये भी याद रखना है। टोटल कितने मेडल इंडिया ने जीते हैं? 107 मेडल्स जीते हैं। और गोल्ड कितने जीते हैं? 28। 107 में 28 गोल्ड हैं हमारे, 38 सिल्वर हैं और 40 क्या है? ब्रॉन्ज हैं, ठीक है। और 41 सॉरी 41, 88, 61, 71, 41 हमारे क्या है? ब्रॉन्ज है। तो कितने गोल्ड मेडल हमने जीते? 28। टोटल कितने मेडल जीते? 107। कौन सा रैंक आया? फोर्थ रैंक। पहले रैंक में कौन था? चाइना। कहाँ हुए? हैंगजू चाइना में। ये सब चीजें ऐसे ही पूछा जाता है।
कोई अगर लेटेस्ट स्पोर्ट हुआ है ना तो उसमें कितना मेडल रैंक इंडिया का रहा, इंडिया ने कितने गोल्ड ये पूछा जाएगा। और नेक्स्ट वाला कहाँ होना है, फॉर एग्जांपल ये पूछ सकता है अब एशियन गेम्स नेक्स्ट जो है 2026 वाली जो ट्वेंटियथ एशियन गेम्स होंगी वो कहाँ पर होंगी, तो ये पूछ सकता है। तो ये जापान में होंगी। कहाँ पर होंगी? जापान में होंगी। जापान के शहर हैं, एक तो नगोया, आपने नगोया प्रोटोकॉल मैंने इन्वायरमेंट में पढ़ाया था, वहाँ सुना होगा, नगोया, एची, इन जगहों में होगा। मेनली कहाँ पर, कंट्री कौन सी है? जापान है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट, देखो पहले हमने नेशनल गेम्स अवार्ड्स देखे, देन हमने वर्ल्ड लेवल पे जो गेम्स होती हैं इंपॉर्टेंट गेम्स जैसे ओलंपिक्स, कॉमनवेल्थ, एशियन गेम्स, ये सारी देख ली। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स रिलेटेड चीज़ें देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल क्रिकेट बहुत फेमस स्पोर्ट है इंडिया का और इसके रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला टेस्ट मैच जो खेला गया था वो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में खेला गया था, ये आपने याद रखना है। पहला टेस्ट मैच मेलबोर्न में खेला गया था 1877 में, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट पहला वनडे इंटरनेशनल 50-50 वाला मैच 1971 में खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में ही मेलबोर्न, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट इंडिया ने ओडीआई वनडे इंटरनेशनल, मतलब इंडिया ने वर्ल्ड कप कब कब जीता है? वनडे इंटरनेशनल वाला वर्ल्ड कप जो मेन वर्ल्ड कप होता है वो 1983 में जीता हमने और 2011 में जीता है हमने, और इस बार हम जीतते जीतते रह गए, ठीक है। और इंडिया ने टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है इंडिया ने वो कब जीता? 2007 में। 2007 में हमने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है और one day international world cup हमने दो बार जीता है, 1983 और 2011 वाला। ये चीजें आपने याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये तो हो गया स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट चीजें थी हमने देख ली। अब कुछ निक नेम से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के, वो निक नेम कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। फॉर एग्जांपल मेजर ध्यानचंद जी को क्या बोला जाता है? The wizard of hockey, ये याद रखना है। मिल्खा सिंह को बोला जाता है फ्लाइंग सिख। मैरी कॉम को बोला जाता है मैग्निफिसेंट मैरी और super mom. In spite of being a mother, Mary Kom आपको पता है कितने अच्छे बॉक्सर हैं। लिएंडर पीस को बोला जाता है पॉकेट डायनमो, ठीक है, लिएंडर पीस को पॉकेट डायनमो के नाम से भी बुलाया जाता है। सौरव गंगुली बंगाल के बंगाल टाइगर इनको बोला जाता है और प्रिंस ऑफ कलकत्ता भी इनको बोला जाता है, ठीक है। विश्वनाथ आनंद को लाइटनिंग किड या विशी कहते हैं। राहुल द्रविड़ को द वॉल या जैमी भी कहते हैं इनको। शोएब अख्तर को रावलपिंडी एक्सप्रेस, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। Sachin Tendulkar god of cricket, master blaster, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। डॉन ब्रैडमैन को द डॉन कहते हैं। सुनील गावस्कर को लिटिल मास्टर सनी कहते हैं, याद रखना। कपिल देव को हरियाणा हरिकेन, कपिल देव हरियाणा के हरियाणा हरिकेन। एम एस धोनी सबको पता है, माही एम एस। विराट कोहली को चीकू कहते हैं, ये नहीं पूछेगा एग्जाम में वैसे। अनिल कुंबले जम्बू, रिकी पॉन्टिंग को पंटर, शेन वॉर्न स्पिन किंग या वार्नी, मुथैया मुरलीधरन को मुरली, पीटी उषा इंपॉर्टेंट है, पीटी उषा को Payyoli express, golden girl, उड़न परी, एशियन स्प्रिंट क्वीन, ये याद रखना है, Asian sprint queen PT Usha को। वीरेंद्र सहवाग को वीरू, नवाब ऑफ नजरगढ़, नजफगढ़, सुल्तान ऑफ मुल्तान भी इनको कहा जाता है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे, ठीक है। तो जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। अब एक चीज़ ये भी पूछता है कई बार एग्जाम में स्पोर्ट्स के रिलेटेड कि कौन से स्पोर्ट्स में कितने प्लेयर हैं, तो ये भी हम देख लेंगे। बेसबॉल में नौ प्लेयर्स होते हैं, पोलो चार प्लेयर्स खेलते हैं, ये याद रखना। खो खो में नौ प्लेयर्स होते हैं, खो खो में कितने प्लेयर्स होते हैं? नाइन। कबड्डी में सेवन प्लेयर्स होते हैं। हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट, हॉकी की गेम हो, फुटबॉल हो या क्रिकेट, सब में कितने प्लेयर खेलते हैं? इलेवन। वॉलीबॉल में छः छः प्लेयर्स होते हैं।
Then badminton, tennis और टेबल टेनिस। देखो बैडमिंटन सिंगल भी हो सकता है, एक एक प्लेयर खेलेगा अपोजिट टीम में, दो दो का भी हो सकता है, दो दो एक साइड, दो एक साइड, तो सिंगल्स भी होता है और डबल्स भी होता है, ठीक है। बास्केटबॉल में पांच प्लेयर होते हैं और बॉक्सिंग और चेस में सिंगल सिंगल प्लेयर होता है, ये सब आपको पता है। तो ये कई बार एग्जाम में ना बहुत बार ये चीज़ें पूछी गई हैं कि स्पोर्ट में कितने प्लेयर्स हैं, तो ये भी आप साथ साथ क्या कर लेंगे, याद कर। देखो जो भी स्पोर्ट्स का कंटेंट था ना, जिसके रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जा सकते थे, वो सारा पोर्शन मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। देन ये इंपॉर्टेंट, ये मैंने पूरा पेज ल्यूसेंट से ही उठाया, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। ये क्या पूछा जाता है कि कौन सा कप कौन से स्पोर्ट के साथ एसोसिएटेड है, तो ये मैंने ल्यूसेंट से ही उठाया है सीधा सीधा। अगर आपके पास ल्यूसेंट की बुक है तो डायरेक्टली वहां से देख लेना, जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने कवर करें। जैसे हॉकी में आगा खान कप एग्जाम में पूछा जाता है किसके साथ एसोसिएटेड है, हॉकी के साथ। याद कर लो, ये सारे नहीं पूछे जाते, कौन कौन से पूछे जाते हैं मैं बता देता हूँ। आगा खान कप किसके साथ एसोसिएटेड है, हॉकी के साथ, याद रखना। ध्यानचंद ट्रॉफी हॉकी के साथ, ये तो आप ध्यानचंद जी के नाम से याद कर सकते हो। नेहरू ट्रॉफी किसके साथ एसोसिएटेड है, हॉकी के साथ, बिल्कुल नहीं भूलना। और वेलिंगटन कप, ये तो चार बहुत इंपॉर्टेंट है हॉकी के रिलेटेड, ये चार इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं। आगा खान कप किसके साथ एसोसिएटेड है, हॉकी के साथ। ध्यानचंद ट्रॉफी भी हॉकी के साथ है, नेहरू ट्रॉफी भी और वेलिंगटन कप, ये चारों किसके साथ एसोसिएटेड है, हॉकी के साथ। देन हम फुटबॉल की बात करते हैं, ये पूछा जाता है बेगम हजरत महल कप किसके साथ एसोसिएटेड है, फुटबॉल के साथ। बरदोलिया ट्रॉफी पूछी जाती है, डीसीएम ट्रॉफी पूछ, पूछी जाती है, फुटबॉल के साथ एसोसिएटेड है। ड्यूरेंट कप पूछा जाता है, रोवर कप पूछा जाता है, बीसी राय ट्रॉफी किसके साथ एसोसिएटेड है, फुटबॉल के साथ। फीफा वर्ल्ड कप आपको पता है फुटबॉल का सबसे बड़ा इवेंट होता है, तो ये संतोष ट्रॉफी भी किससे एसोसिएटेड है, फुटबॉल के साथ। और कौन सा है, सुब्रोटो मुखर्जी कप, ये भी पूछा जाता है, ये भी किसके एसोसिएटेड है, फुटबॉल के साथ। ये इंपॉर्टेंट है फुटबॉल के रिलेटेड जो पूछे जाते हैं। Begum Hazrat Mahal cup, Bordoloi trophy, BC Roy trophy, DCM trophy, Durand cup hockey के साथ, रोवर फुटबॉल के साथ, रोवर कप फुटबॉल के साथ, संतोष ट्रॉफी फुटबॉल के साथ और सुब्रोटो मुखर्जी कप। ये इंपॉर्टेंट कप हैं जो पूछे जाते हैं कि किस स्पोर्ट के साथ एसोसिएटेड है। देन क्रिकेट के तो आपको मोस्टली पता ही है, यहाँ पर एशिया कप जो है क्रिकेट के साथ एसोसिएटेड है, चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट के साथ एसोसिएटेड है, सीकी नायडू ट्रॉफी क्रिकेट के साथ एसोसिएटेड है, याद रखना। दिलीप ट्रॉफी भी क्रिकेट के साथ एसोसिएटेड है, ये भी बहुत बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में। आईसीसी वर्ल्ड कप ये आपको पता है। ईरानी ट्रॉफी ये तो बहुत बार पूछता है, ईरानी ट्रॉफी किसके साथ एसोसिएटेड है, क्रिकेट के साथ, बहुत बार पूछता है। जवाहरलाल नेहरू कप भी किसके साथ एसोसिएटेड है, क्रिकेट के साथ। मर्चेंट कप किसके साथ एसोसिएटेड है, क्रिकेट के साथ, ठीक है। रानी झांसी ट्रॉफी किसके साथ एसोसिएटेड है, क्रिकेट के साथ, ये याद रखना। जो जो मैं यहाँ पे अंडरलाइन कर रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। विजय हजारे ट्रॉफी बहुत बार पूछा है एग्जाम में, किससे एसोसिएटेड है, क्रिकेट के साथ। विलीस ट्रॉफी किसके साथ एसोसिएटेड है, क्रिकेट के साथ। ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं क्रिकेट के रिलेटेड, तो बिल्कुल मत भूलना। ईरानी कप तो बिल्कुल नहीं भूलना, वो तो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। देन टेबल टेनिस की बात करें, टेबल टेनिस में ज़्यादातर पूछा जाता है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे, बट फिर भी देख लेना एक बार। रामानुजा ट्रॉफी किसके साथ है, टेबल टेनिस के साथ एसोसिएटेड है। Rajkumari challenge cup table tennis, but ये इतना पूछने के चांसेस नहीं है। देखिए बैड बैडमिंटन के इंपॉर्टेंट है। अग्रवाल कप पूछा जाता है, किसके साथ एसोसिएटेड है, बैडमिंटन के साथ। ये चड्डा कप भी पूछा जाता है, ये भी किसके एसोसिएटेड है, बैडमिंटन के साथ एसोसिएटेड है, याद रखना, ठीक है। उबर कप पूछा जाता है, बैडमिंटन के साथ एसोसिएटेड है, ठीक है।
एक बार सबको नजर लगा लेना, बट जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ वो तो अच्छे से देख के जाना, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा, अग्रवाल कप बहुत बार पूछा गया, ठीक है। अग्रवाल कप किससे एसोसिएटेड है? बैडमिंटन। ईरानी कप किससे एसोसिएटेड? ईरानी ट्रॉफी, ये भी पूछा जाता है क्रिकेट के साथ, ठीक है। बास्केटबॉल में भी इंपॉर्टेंट है, जैसे फेडरेशन कप पूछा जाता है एग्जाम में, नेहरू कप किसके एसोसिएटेड है? बास्केटबॉल के साथ, ये भी इंपॉर्टेंट है। चैलेंज कप जो है ये किसके साथ एसोसिएटेड है? बास्केटबॉल के साथ, ये इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। इजरा कप मोस्ट इंपॉर्टेंट पोलो के साथ एसोसिएटेड है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में। इजरा कप किससे एसोसिएटेड है? पोलो के साथ एसोसिएटेड है, ठीक है। और भी देख लेते हैं कौन से इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर गोल्ड कप भी देख लेना, किंग्स कप भी देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गोल्फ में अगर हम बात करें, गोल्फ में इंपॉर्टेंट है, हाँ, राइडर कप गोल्फ के साथ एसोसिएटेड है। वॉकर कप ये भी पूछा जाता है, वॉकर कप भी पूछा जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट दो है। Prince of Wales cup golf के साथ एसोसिएटेड है, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जरूर देख लेना। फिर चेस का देख लेते हैं, नायडू ट्रॉफी चेस के साथ है, खैतान ट्रॉफी और लिम्का ट्रॉफी पूछा जाता है यार, ये एग्जाम में पूछा जाता है। खैतान ट्रॉफी, लिम्का ट्रॉफी ये किससे एसोसिएटेड है? चेस के साथ एसोसिएटेड है, ठीक है। आप बोलोगे सर कैसे याद रखने, देखो अगर मैं ये बता सकता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसका मतलब ये है कि ये एग्जाम में आते हैं तो मैंने भी कहीं ना कहीं याद रखे होंगे, तो आपको भी याद करना है। एक दो बार इस वीडियो को देख लेना। देखो कुछ ही वीडियो होती है जो मैं रिकमेंड करता हूँ कि एक दो बार देख लेना, क्यों? उसका एक रीज़न है, क्योंकि अगर आप खुद बुक से पढ़ोगे ना ये ज़्यादा देर याद नहीं रहेगा, बट किसी को सुनने से ना चीज़ें ज़्यादा देर याद रहती हैं। तो ये वाला आप लेक्चर एक दो बार सुन लेना एग्जाम से पहले, बाकी आप एक बार ही लेक्चर देखना होता है और साथ में अगर आप मटीरियल बनाए तो कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। लेक्चर स्पोर्ट्स का स्टैटिक पोर्शन कवर हो गया। अगर आपने आप पढ़ लिया है और अगर आप टेस्ट नहीं दे रहे हो तो बेनिफिट कोई है नहीं है, एक दो बार प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो प्रैक्टिस के लिए स्टॉक असिस्टेंट वेटनरी फार्मासिस्ट के लिए हमने mock test प्रोवाइड करें। सिंपल है, awakening classes dot in में जाना है और आपने वहां पर टेस्ट में इनरोल करना है। किस तरह से टेस्ट में इनरोल करना है, वैसे तो सिंपल है, ऐसे भी समझ आ जाएगा। अगर नहीं समझ आ रहा है तो मैं कमेंट सेक्शन में एक वीडियो पिन कर दूंगा, लिंक चार मिनट की वीडियो, उसको देख लेना, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। और ये mock test शेड्यूल है, पहला mock test जो था वो फर्स्ट जैन को था, ऑलरेडी हो गया है। आप आपने अगर नहीं दिया है फर्स्ट जैन को, आप नए हो तो आप सेकंड जब भी इनरोल करोगे तब दे सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट वहीं पड़ा रहेगा। Second test mock test four Jan को होना है, then seven Jan, then ten या ट्वेल्व, आप कभी भी दे सकते हो, बट शेड्यूल के अकॉर्डिंग दोगे तो अच्छे से रिवाइज होगा, आपको पता चलेगा आपको कहाँ पर कौन से पोर्शन में लैग कर रहे हो, कहाँ पर आपका गलत हो रहा है, ठीक है। क्योंकि टेस्ट देने के बाद डिटेल्स में जाकर आप देख भी सकते हो कौन सा आपका क्वेश्चन गलत हुआ है, ठीक है, तो उसका सही आंसर क्या था तो आपको पता भी चलेगा। तो awakening classes डॉट इन में आपने जाना है, हमारी वेबसाइट है, वहाँ पर जाके आप टेस्ट में इनरोल कर सकते हो। तो स्पोर्ट्स के रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो आज हमने इस लेक्चर में कवर कर ली हैं। आप कमेंट सेक्शन में बताना और किस कंटेंट के रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो हम डाल देंगे। और अगर आपको चैनल का कंटेंट और पढ़ाने का भी पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें to others. This will be a boosting factor for us to work on more and more on this channel. And next important thing is that Telegram group को जरूर ज्वाइन करें, इसकी PDF और जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है हम आपके साथ टेलीग्राम ग्रुप में ही शेयर करते हैं। This is it for today, thank you so much for watching.